और जारकन की पुर्वे सिंभुम जिले के घाडशीला बैरक का एक RPF कॉंस्टेवल खडखपूर में कोर्णा वारस पॉजिटिव पाया गया वो बनारस का रहने वाला है इस खबर के बाद अपता कोर्णा से महफूज कुलहान में हड़कम पजगया है खडखपूर डिविज खडखपूर को पता चला कि दोनों दिल्ली से लोटे हैं इसलिए दोनों को हॉंम कॉरेटाइन में रख दिया गया है एक जवान को उसके कॉटर में और दूसरे को बैरक के पास एक कमरे में कॉरेटाइन किया गया है उधर अपरेल को इनकी जाच हुई 24 अपरेल को रेपोर्ट आए कुल आठ जबान पॉजिटिव पाए गए लेकिन जबान के संकरमित मिलने पर कोई सवाल उठे हैं दिल्ली से जबान खड़कपूर आता है कोरुना जाच नहीं होती है फिर घाटशिला आता है बैरेप में रहता है वापस खड़कपूर जाता है वहीं जाच पे पॉजिटेव आता है कहा ये गया है कि घाटशिला में जबान कॉर्टाइन में था तो फिर जाच क्यों नहीं हुई इधर इसको लेकर पश्चिम बंगाल सरकार और रेलवे के पीच भी जुबानी जंग शुरू हो गई है और इस पर जाधा जानकारी के लिए समबदाता अने अमरता हमारे साथ जूचुकी है उनसे बात करते हैं अनि जिस तरह से एक ये जो खबर मिली है उसके बाद से जाहिर सी बात है कि पूरे कुलहान में हड़कंप मच गई है लेकिन जाहिर सी बात है जो अब हमने तूटिय प्रशासन के दावों पर सवाल उठना लाजमी है बिल्कुल अमीता सबसे पहले तो रेलवे पर सवाल उठता है जो परसी मंगाल में उठाया भी जा रहा है जो सत्ता जो पार्टी है उनके सांसे ने उठाया है ट्वीट का भी खेल चल रहा है और उसका जवाब भी बहुत आज से लॉट डाउन के समय में ऐसी क्या नौबत आ गयती क्या युद्ध हो रहा है कि आप गोला और बारुद लाने के लिए जवानों को भेज रहे हैं और यह जवान जब यहां आते हैं खड़कपुर उतरते हैं अमीता उसके बाद से उनमें से दो जवानों को घाट सील घाट सीला में होती है और उनको भेज दिया जाता है और इस बीच बाकी जवानों की टेस्ट की जाती है और उस टेस्ट में कुछ जवान पॉजिटीव आते हैं उसके बाद हड़कप मजता फिर उन दोनों जवानों को घाट सीला से बुला कर टेस्ट किया जाता है और फिर वो घाटसीला क्यों भेज़ दिया गया घाटसीला में वो क्वारंटीन में था फिर वापस वहां से कैसे खड़कपुर गुला लिया गया इसी जीले में क्यों नहीं जाच हो गई रेलवे और यहां के प्रशासन में आकर क्या खेल चल रहा था या किस तरह की समबाध हिंता थ सकता है क्या उसको यह जूट है सबसे बड़ा सवाल तो वहां पी जो सवाल उठाया है पसी मंगाल की सरकार ने सही उठाया है रेलवे ने ट्वीट पर जवाब भी दिया यह ट्वीट का खेल चलेगा लेकिन यहां पर यह बहुत बड़ी लापरवाही हुई है अमीता क्यो सारे जवान बैरक में थे उनके सैंपल लिये गारें जिसकी आज देर शाम तक रिपोर्ट आएगी अमीता तो एक डर ब्यागत हो गया है खुदाना खास्ता अगर इन में से पर पर जाने के लिए उन्होंने सफर किया अब आप समझ जाए कि उन जवानों के साथ साथ जो उ कैसी हो सकती है सफर के तोरान कई लोग संपर्क में आयोंगी फिटर पे जवाब देने का खेल तो चलता रहेगा ये अब लेकिन देर हो चुकी है जिस बात का खतरा था वो तो हो चुका है क्योंकि कुलान में ऐसे एक भी केस नहीं थे लिकिन छोटी सी चूख एक लाप पर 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 तो अभी अधिकार शेत्र की कौन सी यसी बात है जिसको लेकर यहां उसके सैंपल नहीं ले गया इसको स्पस्ट नहीं किया गया है अमीता लेकिन यहां भी अगर सैंपल ले लिया जाता उसी वक्त उसको कड़ाई से कौरेंटीन कर दिया जाता कहीं जाने नहीं दिया जाता तो तब भी कुछ बात बन सकती थी लेकिन यह तो अब सोचके सबको डर लग रहा है कि 15-20 यह जवान यहां था यहां घाठचिला अन्य जवान थे अब उनके सैंपल की जांच हो रही है तो देखी अमीता अब क्या रिजल्ट आता है अगर सबके रिजल्ट नेगेटिव आते हैं इश्वर करें तो बहुत अच्छी बात है और नहीं तो यह जो दस्क तक हुई है ना इसका तो शेत्र ब्यापक हो जाएग जी अमीता चलिए हम से बात करने के लिए तमाम जानकारे के लिए बहुत बहुत शुक्रिया समधाता ने अमरता मारसा चुड़ी हुई थी बता रहे थी कि अब जो स्थिती है वो भयावा हो गई है और अगर रेल प्रबंधन उसी वक्त जाकरूख होता अलर्ट होता तो श